हेलो दोस्तों, जय हिंद टू एवरीवन। तो दोस्तों आज की वीडियो में अपन बात करने वाले हैं SSB ASI स्टेनोग्राफर के बारे में। तो दोस्तों इवनिंग में ही जो है आपका फाइनल रिजल्ट एसएसबी के द्वारा जारी कर दिया गया है। तो दोस्तों आप जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके भी अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं और साथ ही दोस्तों टेलीग्राम ग्रुप पे भी आपको ये पीडीएफ जो है मिल जाएगी, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को आपको एंड तक ज़रूर देखना है। मैं आपको ए टू जेड इन्फॉर्मेशन बताने वाला हूँ कैसे आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे जो है अपना रिजल्ट डाउनलोड करना है। और साथ ही दोस्तों बात करने वाले हैं हेड कांस्टेबल कम्युनिकेशन के फाइनल रिजल्ट के रिगार्डिंग भी। तो दोस्तों आप देख सकते हैं आज ही जो है आपका ये रिजल्ट अनाउंस किया गया है। Declaration of final result of provisional selection of the candidate to fill up the vacancy for the post of assistant sub inspector stenographer. तो दोस्तों आपकी जो है इसमें टोटल जो वैकेंसी है दोस्तों 40 वैकेंसी हैं और 40 कैंडिडेट को ही दोस्तों इसमें जो है क्वालिफाई किया गया है। तो दोस्तों आपके इसमें जो है कट ऑफ भी दोस्तों मेंशन की हुई है, आप देख सकते हैं यूआर की 81 आपकी कट ऑफ रही है, उसके बाद ईडब्ल्यूएस की 79 आपकी कट ऑफ रही है, ओबीसी का 77 और एससी का 71 और एसटी का 63 आपका जो दोस्तों इसमें जो है फाइनल कट ऑफ आपका रहा है। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें सभी कैंडिडेट का रोल नंबर मेंशन किया हुआ है, नाम इसमें दिया गया है, कैटेगरी आपका इसमें बताया गया है, आपका डेट ऑफ बर्थ दोस्तों इसमें बताया गया है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं टोटल जो कैंडिडेट इसमें सेलेक्ट हुए हैं इसमें 40 कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं। तो दोस्तों अगर अपने चैनल से कोई कैंडिडेट जुड़ा हुआ था जिनका सिलेक्शन हुआ है तो दोस्तों एक बार कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों इसके बाद बात कर लेते हैं आपको कहाँ से ये पीडीएफ दोस्तों मिलने वाली है ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो दोस्तों आपको जो है एसएसबी की जो रिक्रूटमेंट की ऑफिशियल साइट है दोस्तों उस पर आपको विजिट करना है और दोस्तों वहाँ पे आपको मिल जाएगा लेटेस्ट न्यूज़ के अंदर दोस्तों पहला ही ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, list of candidate provisional selected for the post of ASI stenographer. उसके साथ ही दोस्तों अगर किसी कैंडिडेट का बाई चांस सिलेक्शन नहीं हुआ है तो दोस्तों अपना मार्क्स भी आप इसमें जान सकते हैं, फाइनल मार्क्स आपका स्टेटस और मार्क्स इसमें शो करेगा। तो दोस्तों इसका भी लिंक जो है नीचे ही इसका लिंक दिया हुआ है। उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं हेड कांस्टेबल कम्युनिकेशन के रिगार्डिंग। तो दोस्तों लगभग मैंने 2 से 3 वीडियो बनाए होंगे दोस्तों, उसमें भी आपको मैंने वही डेट बताया था और वही डेट दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। दोस्तों अगर कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है तो आपका रिजल्ट जो है 15 अगस्त से लेकर 30 अगस्त के बीच दोस्तों आने की पॉसिबिलिटी है। दोस्तों यही संभावना है कि आपका रिजल्ट जो है 15 से 30 के बीच में आने की संभावना है। बाकी दोस्तों कोई भी अगर रीज़न होता है तो दोस्तों आपका दो से चार दिन लेट हो सकता है। बाकी 15 अगस्त के बाद दोस्तों आपके पूरे पूरे चांसेस हैं रिजल्ट आने के। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इनका बहुत ही जल्दी ही रिजल्ट दे दिया गया है एएसआई स्टेनोग्राफर का। हाल ही में ही दोस्तों इनका जो है मेडिकल एग्जाम कंप्लीट हुआ है। तो दोस्तों रेगुलरली जो है आपको चैनल से जुड़े रहना है और साथ ही दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ जाइए। और दोस्तों रेगुलरली जो है आपको ऑफिशियल वेबसाइट दोस्तों मैंने आपको बता दिया है एसएसबी की रिक्रूटमेंट की जो ऑफिशियल वेबसाइट है दोस्तों उस पर आपको रेगुलरली विजिट करते रहना है और देखते रहना है कि आपका रिजल्ट आया है या नहीं आया है। और उसके साथ ही दोस्तों अगर आपके कम मार्क्स हैं तो दोस्तों आपको रिजल्ट का वेट नहीं करना चाहिए, आपको प्रिपरेशन स्टार्ट करना चाहिए। काफ़ी दोस्तों रिक्रूटमेंट आपकी आने भी वाली हैं और दोस्तों काफ़ी रिक्रूटमेंट आपकी आ भी चुकी हैं। बीएसएफ के अंदर भी कुछ रिक्रूटमेंट आई थी, आईटीबीपी के अंदर भी कुछ रिक्रूटमेंट चली हुई हैं और हाल ही में दोस्तों आपकी रिक्रूटमेंट और भी आने वाली हैं। तो दोस्तों आपको टाइम वेस्ट नहीं करना है। अगर आपके अच्छे मार्क्स हैं और आपका सिलेक्शन हो जाता है तो दोस्तों बहुत अच्छी बात है। अगर बाई चांस आपका सिलेक्शन नहीं हो पाया तो दोस्तों आपका टाइम भी वेस्ट होगा और आपका प्रिपरेशन भी दोस्तों कम रहेगा। तो दोस्तों इसलिए सभी से मेरी तो दोस्तों यही रिक्वेस्ट है कि आप जो है प्रिपरेशन करते रहिए और जो भी दोस्तों इंपॉर्टेंट अपडेट होगा आपको चैनल पर ज़रूर बताया जाएगा। दोस्तों इस टाइम थोड़ा वीडियो कम बन पाता है, इसलिए आपको जो भी अपडेट होगा टेलीग्राम ग्रुप पे ज़रूर बताया जाएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।